Testbook लेकर आ रहा है कुछ ऐसा जो है वक्त से आगे और कल्पना से परे। एक ऐसा रण जिसमें नहीं होगा कोई अस्त्र शस्त्र, सवालों का होगा प्रहार। जीतेगा वही जिसके पास होगा ज्ञान का भंडार। होंगे कई योद्धा जो भेदना चाहेंगे इस चक्रव्यूह को करके हर चुनौती को पार। होंगे पुरस्कार अपार, और जो हर चुनौती को करेगा पार उसी की होगी जय जयकार। रणभूमि है तैयार, बस योद्धाओं का है इंतजार।
Hello everyone, welcome to Testbook Banking channel. I am Aditya Ashtikar, your mentor for English language. तो बज चुके हैं साढ़े सात और जैसे कि मैंने आपको कहा था कि साढ़े सात बजे हम लेकर आएंगे इंग्लिश का Memory based Paper. जैसा कि आप जानते हैं सत्रह तारीख मतलब आज सत्रह सितंबर दो हज़ार इक्कीस, तो आज के दिन सुबह एक तो बारह पचपन पे और उसके बाद तीन पैंतालीस पे दो रिपोर्टिंग टाइम में दो शिफ्ट थी। तो उन दो शिफ्ट्स में कैसा पेपर आया था, क्वेश्चंस का लेवल क्या था, क्या मैं अगर मान लो कल आपका बीस तारीख को पेपर है तो आपको एग्जाम अटेम्प्ट करना है तो किस तरह के लेवल के क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्या वो करने लायक है, हर एक चीज का जवाब आपको मिलेगा इस सेशन में। मतलब आज आपको एक तरह से पता चल जाएगा कि किस तरह का पेपर आया है और आप उसमें क्या स्टैंड करते हो। मैं इतना ही कहूंगा, अगर इधर तक आ चुके हो, जुड़ चुके हो तो पूरा सेशन देखो और अपना स्कोर देख लो कि क्या जा रहा है, तो एक कॉन्फिडेंस वहां से आपको मिल जाएगा। क्योंकि पेपर में निन्यानवे परसेंट जो मैं कह सकता हूं चेंज कुछ नहीं होने वाला, इसी तरह के लेवल का रहेगा, क्योंकि पहले शिफ्ट में और सेकंड शिफ्ट में भी कोई ज्यादा फर्क नहीं आया ना के बराबर। ठीक है, तो बहुत अच्छे, जितने लोग आप बीस को है बहुत अच्छे, तो अपनी तरफ से बिल्कुल रेडी हो जाओ। मैं तो रेडी हूं, मैं तैयार हूं बिल्कुल हमला बोलने के लिए। कैसा रहा वो सब पता चलेगा। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, एक छोटी सी चीज मैं बोलना चाहूंगा। Memory based Paper है और मेमोरी बेस्ड का मतलब क्या होता है, जो हमने स्टूडेंट से पूछा उन्होंने जो बताया, उनकी मेमोरी में जो था, उनको जो याद था वो उन्होंने बताया, उसके बेसिस पे ये पेपर बना है।
एग्जैक्ट क्वेश्चन मुश्किल होता है मेमोरी बेस्ड में, बट स्टिल मैंने काफी हद तक कोशिश की बिल्कुल एग्जैक्ट क्वेश्चंस भी बता सके। और बिल्कुल डिट्टो वो वाला इसलिए भी नहीं उठाते क्योंकि वापस से वही रिपीट नहीं होगा, उसी पैटर्न पे बेस्ड कुछ और क्वेश्चंस होंगे, तो वैसी ही प्रैक्टिस हम करने वाले हैं। तो भाई शुभ काम में देरी कौन करता है, फटाफट से शुरू करते हैं, बढ़ते हैं आगे मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस में। इससे पहले कि आगे बढ़ूं, अभी तक अगर मेरे टेलीग्राम पे कनेक्टेड नहीं हो आप तो बिल्कुल कनेक्ट हो जाओ। आदित्य सर अंडरस्कोर टेस्टबुक, केवल इतना आपको सर्च करना है। आप आदित्य सर टेस्टबुक भी सर्च करोगे तो भी आपको मिल जाएगा। ये जैसे ही ढूंढते हो आप इसमें ज्वाइन हो सकते हैं। ज्वाइन होने के बाद आपको सारे के सारे यूट्यूब पे जो मैं सेशंस लेता हूँ उसकी पीडीएफ वहीं मिल जाएगी। क्विजेस कंडक्ट करवाता हूँ हर दिन मंडे टू फ्राइडे साढ़े नौ बजे। उसके अलावा शनिवार को हम स्पेशल ग्रुप डिस्कशन सेशंस रखते हैं, जो टेलीग्राम का एक एक्सक्लूसिव मैं रखता हूं, शायद ही आपको कहीं ये मिलता है। तो ऐसे में टेलीग्राम पे एक वीकली ग्रुप डिस्कशंस अपन करवाते हैं, जिससे कि आपके और एग्जाम्स में भी आपके हेल्पफुल रहे, जो एवरी सैटरडे होता है। बाकी आप मेरे साथ डायरेक्टली इंटरेक्ट कर सकते हैं, किसी चीज के रिगार्डिंग कुछ भी डाउट हो, कुछ भी पूछना है आप मेरे से इस पे कनेक्ट कर सकते हैं। और भी बहुत सारी एक्साइटिंग चीजें हम करते हैं, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट द सेशन. सबसे पहला सवाल जो स्टूडेंट्स के माइंड में होगा कि लेवल कैसा था, how was the level of the examination, है ना। ये क्वेश्चन इसी तरह से आपके भी माइंड में चल रहा होगा अभी, टंग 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 question mark question mark question mark, तो वो अभी पता चल जाएगा कि लेवल कैसा था। यार सेशन को शेयर कर दो, है ना, मैं अभी बोल रहा हूं उसके बाद मेरे को जरूरत ही ना पड़े बोलने की, इतने अच्छे से शेयर कर दो तो सभी लोग जुड़ सके और सभी लोग इस सेशन का आनंद उठा सके, ठीक है। तो लेवल कैसा था अगर मैं बताऊं तो लेवल कुछ ऐसा था। कैसा था? ऐसा था, इजी लेवल, ठीक है। इजी लेवल का पेपर आया है, इसमें कुछ भी चेंज नहीं, इजी लेवल का ही पेपर आया है, बहुत आसान सा। तो ये मीडियम बिल्कुल भी नहीं आया, हार्ड तो बिल्कुल भी नहीं आया, क्या आया? इजी। क्या आया? इजी। इजी लेवल का पेपर आया है, बहुत ही इजी लेवल का आया है। कैसा लेवल था वो भी देख लेते हैं। मैं कुछ सैंपल क्वेश्चन जो आरसी पहले वाले शिफ्ट में आया है मैं उसकी स्टोरी उठा लाया पूरी, क्या स्टोरी थी। जो लोग दे के आए होंगे वो मेरे साथ इतना एग्री करेंगे कि 90% ऑफ द स्टोरी सेम है, 100% बिल्कुल एग्जैक्टली नहीं मिला, 90% ऑफ द स्टोरी सेम है, केवल लास्ट में कुछ चेंज था, बट यही था, नाम वाम नहीं दिया था उसका वहां एग्जाम में, ऐसी कुछ स्टोरी थी। मैं इस पे बेस्ड क्वेश्चंस नहीं करवाऊंगा, क्वेश्चंस कुछ और आगे वाले के हिसाब से जो नेक्स्ट वाले एग्जाम में हमें 20 तारीख को देखने मिलता है वैसा करवाऊंगा। बट आपकी केवल जानकारी के लिए स्टोरी कितने इजी लेवल का आरसी आया है वो आप यहां से देख सकते हो। There was a washerman, his name was uh, Suddhapata. He had a donkey. The donkey had an insatiable appetite for food but was least interested in doing his master's work. And Suddhapata was uh, very poor. It was not possible for him to feed his always hungry and lazy donkey. Therefore, as a result, the donkey became lean and thin. Okay. Once the washerman had to go to the town to purchase soap, etc. for washing clothes.
He had to pass through a jungle on his way to the town. While returning from the town, he found a lion skin in the jungle. He immediately thought of a plan. Plan word पे बेस्ड कुछ सिनोनिम भी आया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। To feed his lazy donkey. When the night fell, he donned his donkey with the lion skin and drove him to the nearby fields. The farmers were frightened to see a lion roaming in their fields and ran away. The donkey ate his fill and returned home in the early hours of morning. This continued for months together. Soon the donkey became uh, healthy and fit, है ना, fat and healthy. No farmer ever dared to, uh, come near uh, him. The donkey passed his days and nights happily. One night, the donkey, as the donkey was feeding itself in a neighboring field, it heard another donkey. हाँ, तो वहां पे अगर देखें, pass his days and night, one night as the donkey was feeding itself in a neighboring field, it heard another donkey braying in a nearby village. The donkey became very happy to hear it and instinctively started bray, uh, braying in reply, ढेंचू ढेंचू, है ना। <laughs> Soon the farmers realized that the animal that they, uh, they were frightening of was not uh, a lion but a donkey. They became very angry. They became very angry और क्या लिखा है, they came, they became angry, कहाँ गया, they came out of their houses with lathis in their hands and beat. तो इस तरह की कुछ स्टोरी थी। स्टोरी देख रहे हो ना कितनी इजी है, मतलब पढ़ के दिमाग में बस जाए। इस पे बस कोई क्वेश्चन पूछ ले क्या हम गलत करेंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे। I hope so this is clear. आपको ये समझ में आ गया किस लेवल का पेपर का जो है आरसी आया हुआ है। इसके अलावा अभी जो हमने एनालिसिस किया उसमें पता चला कि रीअरेंजमेंट पहले आया था, पैराजम्बल आया, पैराजम्बल भी स्टोरी बेस्ड, वो भी क्या किंग जो है वो सारे एनिमल्स को बुलाता है कि आप लोग एनिमल्स और इंसेक्ट्स वगैरह को कि आपको जो गिफ्ट चाहिए, जो भी मतलब विश मांगनी है वो मांग लो, मैं पूरी करूंगा। और फिर उसके बाद जो है हनी भी आती है और वो ऐसा कहती है कि मैं डंक मारूं तो वो जहरीला हो ऐसा वगैरह, और फिर वो खुद को ही डंक मार लेते हैं तो वो मर जाते हैं, ऐसा कुछ स्टोरी थी, ठीक है, समझ रहे हो मतलब किस लेवल का पेपर आ रहा है, बहुत ईजी। तो आप फटाफट से इस बहुत से इजी चीज के लिए हम हो जाते हैं रेडी। एक बार लिख दो yes sir we are ready, केवल रेडी लिख दो, फिर अपन शुरू करते हैं क्वेश्चंस की तरफ, क्वेश्चंस पे हमला करना शुरू करते हैं। फटाफट से लिख दो रेडी। यस, बहुत इजी था, बहुत इजी था। तो आप लोगों को इतना तो पता चल रहा है कि क्या एग्जाम का लेवल था। Yes, ready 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 ready, fine. तो शुरू करते हैं, let's start the session. Here comes the very first question on your screen now. Error spotting पे था, आपकी जानकारी के लिए अभी बता देता हूं, पहले एरर स्पॉटिंग कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है ये आपके स्क्रीन पर, जस्ट अ मिनट, पढ़ लो जरा और फिर बताओ क्या आंसर होना चाहिए। अपना स्कोर काउंट करते रहना पूरे 25 क्वेश्चंस तक, 25 से थोड़े ज्यादा होंगे, शायद 27-28 होंगे, तो आप अपना स्कोर काउंट करते रहना कि कितना आपका जो है बना है। ओके, तो देख लो, Indian politicians always talks about the matters that divert the focus of the citizens from the prominent issues. क्या कहते हो? ओके, आंसर बताने शुरू हो गए सब लोग। टॉक्स की जगह टॉक होना चाहिए, टॉक्स की जगह टॉक होना चाहिए। बी बी बी, कुछ लोग सी भी बोल रहे हैं। ओके, बी बी फाइन।
ओके, माझा पण वीसला आहे, ठीक है। आ, बेटा कंप्यूटर से एक भी क्वेश्चन नहीं आया, ना पहली शिफ्ट में ना सेकंड शिफ्ट में, ना पहली शिफ्ट में ना सेकंड शिफ्ट में कंप्यूटर से कोई क्वेश्चन नहीं आया, तो कंप्यूटर की टेंशन घर छोड़ के जाओ, ठीक है, टेंशन बिल्कुल भी मत लो। अब देखो यार यहाँ पे क्या था, इंडियन पॉलिटिशियंस प्लूरल सब्जेक्ट है, दिख रहा है ना, प्लूरल सब्जेक्ट है। प्लूरल सब्जेक्ट के साथ क्या आता है, प्लूरल वर्ब आता है, और प्लूरल वर्ब की पहचान उसके लास्ट में एस कभी नहीं आता, हमेशा ध्यान रखना, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब आता है तो सिंगुलर वर्ब की पहचान एस आएगा वहां पे, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब आएगा वहां पहचान एस नहीं आएगा। प्लूरल है मतलब सिंगुलर नहीं है, और सिंगुलर नहीं है तो एस नहीं आना चाहिए, L H S equal to R H S, ऐसा याद रख सकते हो। तो Indian politicians always talk about होगा, टॉक्स अबाउट नहीं होगा। Always talk about the matters that divert the focus of the citizens from the prominent issues. Okay, I hope so this is very clear. तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा बी वाला। बी वाला अगर आपने मार्क किया है तो आपका एक नंबर जुड़ जाता है, अपना एक नंबर अपने खाते में जोड़ लीजिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, लिखा है the report is candid in admitting that the investment by the government in health and family planning have been eroded considerably. क्या कहते हैं इसमें क्या एरर हो सकता है, बताओ फटाफट से। तो the report is candid in admitting that the investment by the government in health and family planning have been eroded considerably, क्या कहते हो? ओके, रॉय बता रहे हैं, रॉय कह रहे हैं हैज होना चाहिए। ओके, हैज होना चाहिए, हैज होना चाहिए, यस बिल्कुल। द लगा है रिपोर्ट के लिए, रिपोर्ट सिंगुलर सब्जेक्ट है, उसके साथ सिंगुलर वर्ब आया है, कोई दिक्कत नहीं। The report is candid, candid मतलब straight forward, frank. Okay, the report is candid in admitting that the investment by, extra information लगा है प्रीपोजिशन के बाद, जहां भी होता है एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन शुरू हो जाता है, जिसका मतलब आपको ब्रैकेट लगाना है। बाय द गवर्नमेंट, फिर आगे इन हेल्थ एंड फैमिली, ये भी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है। तो भैया मुद्दा क्या था, मुद्दा था सब्जेक्ट क्या था, इन्वेस्टमेंट था, जो कि सिंगुलर सब्जेक्ट है के साथ सिंगुलर वर्ब आएगा, सिंगुलर वर्ब की पहचान लास्ट में क्या आता है, एस आता है, बात खत्म। तो हैज बीन इरोडेड कंसिडरेबली इस तरह से बनेगा। क्लियर है, मुझे उम्मीद है सबको समझ में आ गया, बढ़िया। तो हैज आ जाना चाहिए, हैज आ जाना चाहिए। तो डी वाला अगर आपने मार्क किया है अपना दो नंबर, मतलब ये एक नंबर और आपका काउंट हो सकता है, दो क्वेश्चन अगर सही है तो दो नंबर काउंट हो सकते हैं। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि थर्ड क्वेश्चन है, क्या कहता है पढ़ो। लिखा है everyone were suppose to ride out in a different direction but Bordeaux never left her side. क्या कहते हो, what do you think can be the answer here? Everyone were suppose to ride out in a different direction but Bordeaux never left her side. क्या कहते हो? यस बिल्कुल, बहुत सही, बहुत सही। वॉज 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 सबको पता है।
Everyone, everybody, no one, nobody, someone, somebody, anyone, anybody, ये सब जब भी लिखे, इनफैक्ट एवरीथिंग भी लिखा है, एवरीथिंग, समथिंग, नथिंग, एनीथिंग, ये 12 ज्योतिर्लिंग है। 12 ज्योतिर्लिंग कौन कौन से? Everybody, somebody, nobody, anybody, everything, something, nothing, anything, everyone, someone, no one, anyone, ये सारे अपने 12 ज्योतिर्लिंग है जिनको आपको ध्यान रखना है। इन सबके साथ एक ही पूजा होती है इन सब पे, वो किसकी? वो है वर्ब सिंगुलर की। ऐसे याद रखो, बहुत ईजी है। तो इनके साथ सिंगुलर वर्ब आएगा, बस इतना सा ध्यान रखना है। एग्जाम में और पॉसिबल क्वेश्चंस इसमें से एक ईच एवरी पे बन सकता है, कोई दिक्कत नहीं, ईच लिखा हो चाहे एवरी लिखा हो, वहां पे भी ध्यान रखना है। ये मैंने पहले भी सेशंस में बताया है, बाय चांस मिस कर दिया तो अभी बता रहा हूँ। ईच वगैरह के साथ भी अगर डायरेक्टली लग रहा है तो नाउन सिंगुलर आता है, एवरी के साथ भी डायरेक्टली लग रहा है तो नाउन सिंगुलर आता है, और वर्ब भी इनके साथ सिंगुलर ही रहेगा, वर्ब भी सिंगुलर ही रहेगा। और अगर प्रोनाउन लगा है, प्रोनाउन लगा है तो वो सिंगुलर मस्कुलिन जेंडर का रहता है, third person singular pronoun masculine gender, ठीक है। हाँ, ईच के साथ अगर ऑफ लग जाए, ईच ऑफ, तो अलग बात है, ऑफ के साथ नाउन प्लूरल जाएगा, लेकिन वर्ब फिर भी सिंगुलर ही रहेगा। जैसे each boy has completed the work, each of the boys has submitted his assignment, every boy has submitted the assignment, इस तरह से यूज होता है। क्लियर है? I hope so this is very clear. और जो प्रोनाउन की बात कर रहा हूं वो ऐसा कि एवरी स्टूडेंट, कॉमन जेंडर है अगर, every student has submitted his assignment आएगा, हर या देयर नहीं आएगा। क्लियर है? इतनी चीजें ध्यान रखना है। Everyone was suppose to ride out in a different direction but Bordeaux never left her side. Clear है? I hope so this is very clear. Next देखो क्या है, my grandmother used to say that all answers to every question in the universe are there are there in a Mahabharat. In her opinion, one who reads it doesn't need to read any other piece of literature. क्या कहते हो? What do you say? बेटा और कितना क्लियर लोगे? लो पूरा जो है अच्छे से दिख रहा है यार। अगर आपको नहीं दिख रहा है, जितने लोगों को अगर कुछ क्लियर नहीं दिख रहा, ब्लरिंग ब्लर वाला इश्यू ऐसा कुछ आ रहा है, तो भाई आप लोग एक काम केवल कर लो, आपके वहीं पे सेटिंग्स का ऑप्शन है ना, उसमें जाके वीडियो क्वालिटी को जो भी आपकी है उसके एक ऊपर कर लो, सब सही हो जाएगा, सब क्लियर दिखने लगेगा, ठीक है। मे बी आपकी ऑटो वगैरह पे लगी हो तो आपके नेट के हिसाब से कुछ इश्यू आ रहा होगा, पॉसिबल है, लेकिन अगर क्वालिटी बढ़ा लोगे सब क्लियर दिखेगा। हाईएस्ट पर रख लो तो, तो ऐसा लगेगा जैसे बाहर निकल के आ रहा है शब्द, ठीक है। तो अब क्या होगा यहाँ पे, कोई बताएगा? डी पीसेस, अच्छा, the Mahabharat, the Mahabharat, the Mahabharat, very good. My grandmother used to say that all answer, देखो माय ग्रैंडमदर है, यूज्ड टू से पास्ट के हैबिचुअल एक्शन के लिए लगता है, यूज्ड टू के साथ से लगाए कोई दिक्कत नहीं। That all answers to every question, मैंने बताया था एवरी के साथ नाउन सिंगुलर आता है, सही है, वहां पे कोई दिक्कत नहीं है। In the universe are, are क्यों? क्योंकि ऑल आंसर्स लिखा है तो सही है, all answers are there in a Mahabharat नहीं होगा, क्या होना चाहिए? इन द महाभारत होगा, इन द महाभारत होगा।
जितने भी ये सब बुक्स होते हैं, ऐसे महाभारत है, रामायण है, है ना, जितने भी ऐसे रिलीजियस बुक्स होते हैं, गीता है, भग-, भागवत गीता, बाइबल, कुरान, ये सब भी, तो ऐसे केस में इन सब के साथ द लगता है, ठीक है। तो इन द महाभारत हो गया, इनफैक्ट महाभारत एक इवेंट के रूप में भी अगर है एपिक्स वगैरह के सेंस में, तो भी वहां पे द लगता है। तो चार क्वेश्चन आए थे एरर स्पॉटिंग से, जिसमें से दो सब्जेक्ट एग्रीमेंट पे थे, एक आर्टिकल पे था और एक टेंस पे था, इस तरह से पूरा बना था, ठीक है। I hope so this is very clear, सबको इतना समझ में आ गया। तो अपन ने हर तरह के क्वेश्चन कर लिए, समझ में आ गया। यहां तक कोई दिक्कत हो तो बताओ, मेरे हिसाब से समझ में आ गया। चार क्वेश्चन हो चुके हैं हमारे। अगला क्वेश्चन अगर हम देखें, ये पांचवा क्वेश्चन है, fill in the blanks. Fill in the blanks में भी ग्रामर बेस्ड था और इस तरह का कुछ क्वेश्चन था। देखो क्या लिखा है, I dash going anywhere for few days as my exam is there next week and I have scored good marks on it. क्या कहते हो? I dash going anywhere for few days, I will not be going anywhere, I will not been going anywhere, I had not going anywhere, I has not going anywhere, I has not been going anywhere. क्या कहते हो भाई? पढ़ के पता चल रहा है मैं कहीं नहीं जाऊंगा। I will not be going anywhere for few days as my exam is there next week and I have scored good marks on it. Okay, तो ऐसे वैसे ये इन इट होना चाहिए, I have to score good marks in it, in होना चाहिए और शायद कुछ एरर होगा, लेकिन यहाँ पे अपन को तो केवल फिल इन द ब्लैंक ढूंढना है, हम एरर क्यों निकाले यहाँ पे, आंसर वन हो जाएगा। तो अभी पांच क्वेश्चन मैं डिस्कस कर चुका हूं, पांच के बाद अपना अपना स्कोर शेयर करो कि आपका कितना स्कोर बना है। फाइव आउट ऑफ फाइव वाले भी लिखे और भी जितना आपका स्कोर बना है वो लोग फटाफट से अपना स्कोर बता दे जल्दी से। अभी पांच ही क्वेश्चन हुए, अभी और क्वेश्चन होने तकरीबन बीस पच्चीस क्वेश्चन और होंगे तो हमें पता चलेगा कि किस तरह का आया है, ठीक है। मैं थोड़े चार पांच क्वेश्चन एक्स्ट्रा भी लाया हूँ, चार पांच या तीन क्वेश्चन एक्स्ट्रा लाया हूँ, सो that वो भी हम कवर कर ले, हर तरह की पॉसिबिलिटी कवर्ड रहे। Okay, four out of five, okay, five out of five, four four out of five, five out of five Komal, very good, five out of five Momita, okay fine, ठीक है। अपना स्कोर इसी तरह से जो है वो करते रहना, ठीक है, काउंट करते रहना। Three out of five, okay Lakshmi Priya, fine, okay ठीक है, कोई बात नहीं भाग्यश्री, लेट आए हो लेकिन बाकी बाद में उतना पार्ट देख लेना, अभी आगे का कंटिन्यू करो और आगे में देखो क्या स्कोर बन पा रहा है, ठीक है। सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ मैं ले जा रहा हूं आपको। ये सिक्स्थ क्वेश्चन है, Raghav will have been dash for crick singing club for six years when he will complete thirty years of age. क्या कहते हो? Raghav will have been dash for crick singing club for six years. Raghav will have been, will have been लगा है, सबको पता होना चाहिए क्या होगा। Will have been sings, will have been sing, will have been sung, will have been singing या will have been was singing. क्या होना चाहिए?
डेफिनेटली आंसर होगा will have, will have been sung नहीं होगा यार, will have been अगर ले जा रहे हैं तो ये फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है कि उसको अब होते होते जो है वो भी क्या कह रहे हैं will have been, अच्छा for singing for 6 years when he will complete 30, जब वो 30 साल कंप्लीट कर लेगा अपने एज के तब उसको यहाँ पे करते करते 6 साल हो चुके होंगे, ऐसा बोल रहे हैं। इसको फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस बोलते हैं। तो यहाँ पे will have been singing fourth वाला सही होगा। क्या सही होगा? फोर्थ वाला सही होगा, क्योंकि वो जब तीन साल, 30 साल पूरे कंप्लीट करने का अपने एज के, तब उसको इधर काम करते करते या इस क्लब के लिए काम करते करते जो है 6 साल हो चुके होंगे, मतलब उसने 24 में ज्वाइन किया होगा, ऐसा बोलना चाह रहे हैं। तो आंसर सिंगिंग होगा अगर फोर्थ ऑप्शन लगाए तो बिल्कुल सही है आपका जवाब, सिंगिंग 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 काफी लोग बोल रहे हैं। बहुत अच्छे, वेरी वेल डन, बहुत बढ़िया। अगले सवाल की तरफ चलते, 6 क्वेश्चन हो चुके हैं, सातवें क्वेश्चन की तरफ अब ले जा रहा हूं आपको। सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? The teacher asked the student if homework she dash got completed. The teacher asked the student if homework she dash got completed, otherwise she will call their parents for a meeting. Okay, क्या कहते हो? यहाँ पे एक थोड़ा सा है ना, अभी जल्दबाजी में बने तो कुछ कुछ इधर उधर है, ठीक है, कोई बात नहीं। The teacher asked the students if homework she dash got completed, कुछ गड़बड़ है, चलो अच्छा आगे, ओके ओके ठीक है ठीक है, परफेक्ट है। <laughs> मैंने सोचा एक ही वर्ड लगाने तो कैसे पॉसिबल है, ऑप्शन देख के मुझे समझ में आया, ठीक है। तो अब देखो क्या बोल रहा है, टीचर आस्क्ड द स्टूडेंट, ये कौन सा वाला केस दिख रहा है आपको पता है? टीचर ने स्टूडेंट से पूछा कि होमवर्क जो कि उन्होंने दिया होगा ना, उन्होंने दिया था, वो कंप्लीट हुआ या नहीं, और अगर नहीं हुआ है तो फिर वो उनके पेरेंट्स को बुलाएंगे मीटिंग में। अब ऐसे में क्या होना चाहिए? If, if the home, if homework she had given, she gave, she is given, she was given, she is giving. इतना तो पक्का है इज गिवन और वॉज गिवन नहीं होगा, क्योंकि टीचर होमवर्क देती है, टीचर को होमवर्क नहीं मिलता है ना। तो ऐसे केस में इज गिवन या वॉज गिवन तो वैसे भी हट गया। होमवर्क इज गिवन या होमवर्क वॉज गिवन होता तो, तो सोचते होमवर्क she is giving what कर नहीं, पास्ट में सब चल रहा है तो आना पास्ट में ही है, ये बात तो तय है, ये भी हटा दो, प्रेजेंट नहीं चाहिए। Now we are left with two options, gave और हैड गिवन। हमेशा ध्यान रखना, व्हेनेवर, ये बात सुन लो, कान खोल के सुन लो, whenever two actions take place in the past, the previous action is, uh, should be written in past perfect tense and the recent action जो अभी अभी हुआ है उसको सिंपल पास्ट में रखते हैं। आई रिपीट, अगर दो एक्शंस पास्ट में हुए हैं, अगर दो एक्शंस भूतकाल में हुए हैं, तो इन दोनों एक्शंस में से जो एक्शन पहले हो चुका है वो पास्ट परफेक्ट में रखा जाता है, पास्ट परफेक्ट में रखा जाता है, और जो एक्शन अभी अभी हुआ है, रिसेंट एक्शन है, रिसेंट एक्शन वो जाएगा किसमें, रिसेंट एक्शन जो जाएगा वो जाएगा सिंपल पास्ट में, ठीक है, सिंपल पास्ट में। सिंपल पास्ट मतलब यहाँ वर्ब का सेकंड फॉर्म लगता है और ये पास्ट परफेक्ट मतलब हैड के साथ वर्ब थर्ड फॉर्म लगता है, हैड के साथ वर्ब थर्ड फॉर्म लगता है। तो टीचर्स ने पूछा, टीचर ने स्टूडेंट से पूछा कि जो होमवर्क उन्होंने दिया था क्या वो कंप्लीट हुआ या नहीं, तो गॉट कंप्लीटेड, कंप्लीट बाद में हुआ होगा, पहले दिया होगा, कंप्लीट बाद में हुआ होगा, भाई पहले होमवर्क देंगे फिर ही तो कंप्लीट करोगे, तो ये तो सिंपल पास्ट में दिख रहा है। तो फिर यहाँ क्या चाहिए हमें? पास्ट परफेक्ट चाहिए। पास्ट परफेक्ट यहाँ कौन सा है? हैड गिवन वाला। तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए? फर्स्ट वाला होना चाहिए। कितने लोगों का फर्स्ट वाला है? बहुत अच्छे, जितने लोगों ने पहला वाला आंसर दिया और सबसे पहले दिया है तो वेरी गुड, बहुत सही जा रहे हो तुम लोग, ठीक है, बहुत सही जा रहे हो, वेरी गुड, बढ़िया। आगे देखते हैं। नहीं सेम यही चैप्टर्स नहीं आएंगे, बट हाँ इसी पैटर्न पे आएंगे, लेवल यही रहेगा। अब सेम एग्जैक्टली देखो चीजें ऐसा नहीं है कि मैं बिल्कुल एग्जैक्टली वैसा ही लिया हूं, कुछ चीजें तो मैंने भी चेंज की है, ऐसा एग्जैक्ट वर्ड लेके मेरे को क्या मिलेगा, रिपीट थोड़े नहीं होने वाला यही वाला क्वेश्चन। उस पैटर्न पे है, उस पैटर्न पे बेस्ड आया तो इजी लेवल का है, अपन ने वैसा करवा दिया आपको। ये वाला देखो दो चीजें, ये मेमोरी बेस्ड है, जो आज आया वो कैसा आया उस हिसाब से हमें एक लेवल पता चल जाए, ओके हम लोग कहाँ स्टैंड करते हैं वो। बाकी संडे को एक्सपेक्टेड पेपर करवाया जाएगा, वहां पे जो पॉसिबल चेंजेस है वो वाले भी आपको पता चल जाएंगे। तो दोनों अपने आप में कर लो, आपको स्कोर में थोड़ा सा जो भी है आपको पता चल जाएगा कि आज आप कितना कर पा रहे हो और संडे को आप कितना कर पा रहे हो। मंडे को पेपर ही है, तो ऐसे केस में आपको एक अच्छा आइडिया लग जाए, दिल को तसल्ली हो जाएगी पेपर कैसा आ रहा है, ठीक है। फिर टेंशन जितनी ली हो वो टेंशन छोड़ सकोगे। आठवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहा हूं मैं, आपको आठवें क्वेश्चन की तरफ ले जा रहा हूं। आठवां क्वेश्चन क्या कह रहा है पढ़ो जरा। तो दो तीन ग्रामर के थे, दो तीन इस टाइप के थे। अब देखो ये क्या है, दो तीन वर्ड के मतलब कंफ्यूजन में थे, तो उस हिसाब से एक आध वर्ड के कंफ्यूजन में था। देखो the newest hospital building of the city dash at the starting of the main road. क्या कहते हो यहाँ क्या होना चाहिए, what should be the answer? आ, हो सकता है पूनम, अभी कह नहीं सकते, पहले सारे एग्जाम के शिफ्ट्स हो जाए उसके बाद बताया जा सकेगा ये सब, है ना, ठीक है। तो यहाँ पे okay okay, Sunday classes much needed, yes बिल्कुल फाइन। तो अगर हम देखें तो यहाँ पे आंसर लोग कर रहे हैं, कुछ लोग स्टैंडिंग बोल रहे हैं, कुछ लोग फोर टू अलग अलग बता रहे हैं। एक बार सोचो सोचो एक मिनट रुको। The newest hospital building of the city dash at the starting of the main road. अगर आप स्टैंडिंग लगाते हो बेटा तो standing at the starting of the main road, फिर आगे क्या? स्टैंडिंग अगर आपने लगा दिया बिना is am are was were के, मेरी बात कान खोल के सुन लो, एग्जाम में काम आएगा कि अगर आपने आईएनजी फॉर्म का वर्ब फॉर्म है, देखो ये बात तो समझ में आ रही है कि the newest hospital building of the city, ये आपका क्या है, ये सब्जेक्ट है, ये क्या है आपका सब्जेक्ट है।
ओके, तो ये आपका सब्जेक्ट है, the newest hospital building of the city, ये आपका सब्जेक्ट है। अब ऐसे में सब्जेक्ट ये है, अगर इसमें हम वर्ब लेंगे आगे, इतना तो पक्का है कि वर्ब आएगा। अगर आप स्टैंडिंग मतलब आईएनजी फॉर्म बिना is am are was were के ले लो तो वो वैसे भी गलत हो जाएगा, क्योंकि अगर ऐसा किया तो ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन का काम करेगा, that is standing, that was standing वाले सेंस में, जिसके लिए आगे वर्ब होनी जरूरी है, और वर्ब तो आगे है नहीं। इसके बाद देखो ये ऑब्जेक्ट फॉर्म में हो गया, इसका मतलब यहाँ मेन वर्ब ही चाहिए, जो भी चाहिए मेन वर्ब ही चाहिए। तो ऐसे में स्टैंडर्ड तो बिल्कुल नहीं हो सकता, स्टैंडिंग मैंने बताया is am are was were के बिना नहीं आ सकता, स्टूड पास्ट फॉर्म नहीं होगा, ये एक फैक्ट की तरह बता रहे होंगे कि जो नई न्यूएस्ट हॉस्पिटल बिल्डिंग बनी है ना सिटी की, तो उसका जो है stand at the starting of the main road, मतलब मेन रोड जहां पे है वहीं पे वो स्थापित है। तो दिस इज अ फैक्ट, और फैक्ट जब आता है तो फैक्ट हमेशा हम लिखते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट में। किसमें लिखते हैं? प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखते हैं। तो स्टैंड यहां पे होगा, जिन्होंने फोर्थ आंसर दिया है उनका सही है ये वाला, जिन्होंने फोर्थ के अलावा कुछ भी और दिया है वो सब गलत है। ओके, तो था इजी, लेकिन आपने पता नहीं क्या घपला कर दिया है। चलो कोई दिक्कत नहीं, ध्यान रखना, अच्छी चीज बता दी है मैंने। दो चीजें ध्यान रखनी है, पहला ये फैक्ट है, फैक्ट है कि नहीं भाई, सिंपल सी बात है, अगर मैंने कहा मेरा घर वहां है तो माय हाउस इज देयर ऐसा बोलते हैं ना, या my house you can say my, अब स्टैंड्स तो नहीं होगा क्योंकि ये बिल्डिंग था इसलिए स्टैंड्स का यूज किया गया है, तो वही है द बिल्डिंग स्टैंड समवेयर, इस सेंस में अगर हम बोल रहे हैं कोई फैक्ट है, किसी का एड्रेस चेंज नहीं होना है, वहां पे है कुछ स्थित है, स्थापित है, तो वहां पे अपन ऐसा ही बोलते हैं, ठीक है, उस सेंस में ये बोला जाता है। उसके अलावा स्टूड वुड हो नहीं सकता, स्टैंडिंग हो नहीं सकता, तो आंसर। और एक चीज जो और मैंने बताई कि स्टैंडिंग मेन वर्ब की तरह अगर डायरेक्टली यूज किया गया तो उसके लिए आगे वर्ब चाहिए, क्योंकि वो स्टैंडिंग का मतलब दैट इज स्टैंडिंग वाला सेंस आ जाएगा, जिसके बाद आगे एक और मेन वर्ब होना जरूरी है, मेन वर्ब के बिना सेंटेंस नहीं आ सकता, ठीक है। I hope so this is very clear. Okay, कोई बात नहीं, गलत हो गया शुभ बॉल, कोई गलत, कोई दिक्कत नहीं है, एक हाथ गलत हुआ चलेगा, और आगे ध्यान रखो, इधर गलत हो जाए चल जाएगा, एग्जाम वाले दिन गलत होगा यार मुझे बहुत दुख होगा, मैं नहीं चाहता आप लोग ऐसे कुछ काम करें, ठीक है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन, ये रहा नाइन्थ क्वेश्चन, देखो इधर क्या है, आ, एक मिनट, ये मिसबिहेवियर है, ठीक है, मिसबिहेवियर है, थोड़ा सा है ना इसमें मेरे को करेक्शन करना है, मैं उस समय कर नहीं पाया था। मिसबिहेवियर है, ठीक है, मिसबिहेवियर, मिसबिहेवियर ऐसा ही पढ़ना, misbehaviour constitutes grave dash when one's self worth is irretrievably, irretrievably lowered. तो miss misbehavior constitutes grave dash, grave dash क्या हो सकता है, हमें ये बताना है क्या हो सकता है, ठीक है। अगर आप दिमाग लगाओ तो मिसबिहेवियर एक नाउन है, सब्जेक्ट है, कंस्टिट्यूट्स एक वर्ब है, सेंटेंस की फॉर्मेशन यही देखते हैं हम, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट इसी तरह से होता है। तो सब्जेक्ट वर्ब है, अब ग्रेव लिखा है डैश और फिर व्हेन वंस, ये एक नया सेंटेंस शुरू हो गया। ग्रेव क्या होता है?
ग्रेव समथिंग, ग्रेव मतलब तो एक बुरे वाले उसमें आता है, ग्रेवयार्ड आपने सुना ही होगा, तो ये नेगेटिव सेंस में आता है, है ना। और ये एक एडजेक्टिव है, और एडजेक्टिव कब आ सकता है, जब आगे नाउन हो। तो हमें जो भी चाहिए वो एक नाउन चाहिए। क्या चाहिए, एक नाउन चाहिए। तो डाउटफुली हटा दो क्योंकि एडवर्ब नहीं आ सकता यहाँ पे। सब्जेक्ट वर्ब है और ऑब्जेक्ट चाहिए, सब्जेक्ट है वर्ब है ऑब्जेक्ट चाहिए, ऑब्जेक्ट में एडजेक्टिव पहले से अवेलेबल है, हमें चाहिए नाउन, हमें चाहिए नाउन। डाउटफुली हटा दो क्योंकि एल वाई लगा है, वो भी एफ यू एल के साथ, एडजेक्टिव के साथ एल वाई लगा है, एडवर्ब बन जाता है, भूल जाओ। ऑफेंसिव आई वी लगा है, आई वी लगे हुए वर्ड्स भी एडजेक्टिव का काम करते हैं, तो इसको भी हटा सकते हो। ऑफेंड, मैं ऑफेंड हो गया मतलब कुछ हुआ, वर्ब एक्शन, तो ये वर्ब है। रॉन्ग डूइंग, रॉन्ग डूइंग का मतलब है कुछ भी गलती जो की गई है, नाउन है ये, ठीक है। आईएनजी लगा है बट ये जेरेंट फॉर्म में या नाउन फॉर्म में ये जाता है। Wrong doing, okay that is my wrong doing, तो ऐसे केस में नाउन फॉर्म में ये जाता है। हंड्रेड परसेंट आंसर आपका फोर्थ वाला होना चाहिए। Wrong doing, misbehaviour constitutes grave wrongdoing, uh, grave wrongdoing when one's self-worth is irretrievably lowered. I hope so this is very clear, सबको समझ में आ गया होगा। तो wrong doing होना चाहिए, yes wrong doing होना चाहिए, बढ़िया, ओके। दिलीप कुमार सब्सक्रिप्शन कितने का, अभी मैं लास्ट में उसका बताऊंगा क्या है, ठीक है, आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा एसबीआईपीओ का क्या है, वो मैं अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, आपको सब पता चल जाएगा, ठीक है। अभी अपन पढ़ लेते हैं, फिर उस प्रमोशन वाले पार्ट पे बाद में आएंगे, ठीक है। और बाकी कोई भी अगर कुछ प्रमोशन मतलब इससे रिलेटेड है कि कोई बैच आपको लेना है, क्या है, कोई डाउट हो, आप इस टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो सकते हैं और वहां पे मेरे से आप कनेक्ट कर सकते हैं पर्सनली कि मेरे को ऐसा ऐसा कुछ है तो उसमें कौन सा क्या रहेगा, तो I can suggest you better thing, okay, वो भी चल जाएगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट की तरफ, ये हो गया नौवां क्वेश्चन। दसवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। टेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो, the question below contains five scattered segments of a sentence. Rearrangement के क्वेश्चन ये आ रहे थे और ये बताए गए इतने इजी थे कि पढ़ के आराम से हो रहे थे। तो देखें हम लोग भी कर पाते हैं कि नहीं उतने ही इजी से, बढ़िया से, यस बिल्कुल। आ, महासंग्राम अठारह को है भाई, महासंग्राम अलग लेवल पे होने वाला है, अठारह तारीख को महासंग्राम, जुड़ना जरूर, प्राइस जीतने का मौका है सबके पास, ठीक है, सबके पास, जो लोग इधर कनेक्टेड है वो अलग है, बाकी व्यूअर्स के लिए भी हमारे पास जो है वहां पे रहेगा, देखना जरूर अठारह तारीख को सात बजे शाम को, अठारह तारीख को सात बजे शाम को महासंग्राम, ओके। चलो, the question below contains five scattered segments of a sentence, indicate the sequence which correctly assembles the segments and completes the sentence. Tenth question है, ओके फाइन। तो टेंथ क्वेश्चन आपके सामने है, पढ़ो जरा और इसका आंसर बताओ क्या होना चाहिए। कम ऑन सर, मान लीजिए इंग्लिश को मैं इग्नोर कर दूं तो, तो कुछ नहीं भाई, बस इंग्लिश आपको इग्नोर कर देगी, इसका मतलब है एसबीआई वाले आपको इग्नोर कर देंगे और कुछ नहीं है, ठीक है। इंग्लिश को इग्नोर करने वाले को जो है बाकी एग्जाम का जो मतलब रिजल्ट होता है वो इग्नोर कर देता है, उससे ज्यादा कुछ होता ही नहीं है। अगर आपको चलेगा तो आप बिल्कुल इग्नोर करो, नो नो वरीज, कोई दिक्कत थोड़ी ना इसमें, बताओ। चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है, जल्दी फटाफट से इसको देखो क्या होना चाहिए आंसर, कम ऑन।
बेटा स्क्रीन जिसकी क्लियर नहीं है, जो बोल रहा है वो बस अपने सेटिंग्स में जाके रिजोल्यूशन बढ़ा के बढ़ा ले तो सही है, क्योंकि ये वीडियो हाई डेफिनेशन में चल रहा है तो इसलिए आपकी लोएस्ट क्वालिटी पे वो नहीं चलता, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा आप क्वालिटी बढ़ा लोगे बहुत अच्छे से देखा एचडी क्वालिटी में चल रहा है वीडियो। तो अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, seasons but recent years have seen less sea ice cover in the Arctic grows and shrinks with the help with the and less widespread ice. कितने लोगों ने बना लिया बताओ भाई फटाफट से। <laughs> तो thug life respect plus plus plus, बढ़िया, सही है, वही है एक्चुअली। चलो तो यहाँ पे one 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 one, okay one sure, okay one sure लिख रहे हैं। चलो देखते हैं, वन मतलब सी डी ए बी। चलो देखते हैं, सीजन्स कॉमा लग गया, ऐसा तो सेंटेंस होगा नहीं स्टार्टिंग ही कॉमा से हो जाए ना, या तो कोई एडवर्ब हो और फिर कॉमा लगाए माने। But recent years, but recent years have seen less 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 sea ice cover in the Arctic. अच्छा नहीं रुको, हैव सीन लेस सीजन, ऐसा तो नहीं, चलो देखते हैं। तो यहाँ पे क्या है, ये शुरुआत यहाँ से हो सकती है हमारी शायद। Sea ice cover in the Arctic grows, ऐसा शुरुआत हो सकती है। Sea ice cover in the Arctic grows and shrinks with the with the seasons, but recent years have seen less and less widespread ice. Perfect, yes हो गया। तो क्या हुआ देखो, पहला सी है ना, मन में आप लोगों के भी तो ऐसे ही होगा, एग्जाम में बैठे जैसे ही कनेक्ट हुआ, अरे वाह मजा आ गया, अंदर एक खुशी की लहर दौड़ेगी, वही चीज चाहिए। तो sea ice cover in the Arctic grows and shrinks with the, with the लिखा है नाउन चाहिए, द लगा है नाउन चाहिए, बस ये छोटी छोटी चीजों पे ध्यान दो, काम हो जाएगा, ठीक है। In the Arctic grows verb था तो आगे एंड लग के श्रिंक्स एक और वर्ब चलेगा। विथ द, द चाहिए नाउन आएगा, seasons, but recent years have seen less and less widespread ice. तो C D A B E, क्या ऐसा ऑप्शन है? बिल्कुल है, हंड्रेड परसेंट है, आंसर आपका हो जाएगा कौन सा, C D A B A. Tenth question, ये टेंथ ही था ना, हाँ टेंथ क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। अब अपना स्कोर बता सकते हो आप लोग, दस में से अभी आपका स्कोर क्या है वो आप मेरे को बता दो फटाफट से कि दस में से हमारा इतना स्कोर बन चुका है, जल्दी बताओ फटाफट से, है ना, टाइम हमारे पास ज्यादा नहीं है, जल्दी जल्दी करो। तो टेंथ जल्दी बताओ, आपका नाम जान सकते हैं, मेरा नाम है आदित्य आष्टिकर, मेरा नाम है आदित्य आष्टिकर। इंग्लिश पढ़ाते पढ़ाते मेरे को वैसे तो ग्यारह साल हो चुके हैं, लेकिन अगर बैंक, एसएससी, रेलवे इसमें बोलते हो कंपटीशन लेवल, तो ऐसे केस में मेरे को उसको भी पढ़ाते पढ़ाते सात साल से ज्यादा हो चुके हैं, ठीक है। चलिए तो टेन में से कुछ लोग एट कह रहे हैं, कुछ लोग सिक्स और फाइव पे भी कह रहे हैं। अरे okay, nine out of ten, okay बढ़िया बढ़िया। अरे शिल्पा कैसे लेट होके चलेगा? हाँ मी मराठी माणूस आहे, तो मला मराठीत तुम्ही काही प्रश्न विचाराल तो मी आंसर नहीं करेल, है ना, मी उत्तर नहीं देईल। चला तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट की तरफ अगर बढ़े, ये वाला हो गया ना, टेन में से आपका स्कोर दिख रहा है आप लोगों को, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। नेक्स्ट की तरफ देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देखो, what should be the answer, come on.
बेटा फर्स्ट शिफ्ट में आया था, फर्स्ट शिफ्ट में आया था ये, ये फर्स्ट शिफ्ट का है। सेकंड शिफ्ट में जो है वो पैराजंबल आया है, एक पूरा का पूरा पैराग्राफ आया है, वो भी किंग और किंग और क्या कहते हैं वो इंसेक्ट्स वगैरह पे था, इंसेक्ट्स एनिमल्स पे, जो वो कुछ गिफ्ट देते हैं, कुछ उसको विश कंप्लीट करते हैं और वो कहती है कि मेरा स्टिंग जो है वो शायद पॉइजनस हो जाए, ऐसा कुछ आया था। वो सेकंड शिफ्ट में आया था, फर्स्ट शिफ्ट में ये आया है। ओके फाइन, हाँ चला, हाँ जय महाराष्ट्र। ओके, तो देखा जाए क्या है, climate change is heating the Arctic at a rate at a rate that is unmatched anywhere else in the world, things up in. क्या कहते हो, what should be the answer, जल्दी बताओ। बहुत इजी है, बहुत इजी, बहुत easy. Yes, one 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 one, फिर से sure sure one sure one sure, बहुत अच्छे। Climate change is heating things up in the Arctic at a rate that is unmatched anywhere else in the world. मैं तो जब पढ़ रहा था तभी मेरे को बी सी डी ऑटोमेटिकली कनेक्टेड ही दिखे। जब ऐसा दिखा मेरे को तो मैंने बी सी डी इधर देखा, एक इधर देखा और कहीं यहां भी देखा, लेकिन अब फिर ऐसा हो गया तो अब मैंने क्या किया, मैंने देखा स्टार्टिंग क्या हो सकती है इसमें से, क्लाइमेट चेंज इज हीटिंग हो सकता है, climate change is heating things up in the Arctic at a rate that is unmatched anywhere else in the world. तो ए ई बी सी डी, जिसका मतलब है फर्स्ट वाला आंसर हो जाएगा। क्लियर है? Any doubt? I don't think so there should be any. Okay, तो बढ़िया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है फटाफट से देखो। Of the migrant workers are still searching for work more than one fourth in villages. क्या कहते हो, क्या कहते हो, जल्दी बोलो भाई फटाफट से। आम्ही लाइव जातो नवी मुंबई खारघर। तो of the migrant workers are still searching for work more than one fourth in villages, क्या बोलते हो, जल्दी बोलो भाई। ओके, आंसर्स आने शुरू हो चुके हैं, डीएबीसी को बोल रहे हैं, ठीक है। तो क्या कह सकते हैं, ऑफ द माइग्रेंट वर्कर ऐसा तो नहीं होगा, are still searching, are plural में कुछ होगा तो more than one fourth of the migrant worker, more than one fourth of the migrant workers are still searching for work in villages, ऐसा ठीक है। ये बात तो पक्की है, more than one fourth of the migrant मतलब डी के बाद ए तय है, डी के बाद ए, तो ये तो आंसर यहीं पे मिल रहा है यार, सारे आंसर वन ही है, लगा दे सारे वन। तो डी ए है, डी ए के बाद बी एक बार चेक कर लो, are still searching for work in villages, perfect है, डी ए बी सी अपना आंसर बन रहा है, परफेक्ट है, मैच भी हो रहा है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लिखा है was announced by the union government in a press conference held by senior ministers recently the new education policy. क्या आंसर होना चाहिए फटाफट से बताओ, जल्दी बताओ। Sir mark for review count होता है क्या? अगर आपने आंसर टिक किया और फिर मार्क फॉर रिव्यू लगाया तो बिल्कुल काउंट होता है। अगर आपने आंसर नहीं लगाया, केवल मार्क फॉर रिव्यू लगा दिया देख के कि बाद में करेंगे, तो आपका काउंट नहीं होगा ऑब्वियसली। लेकिन अगर आपने टिक किया है और सेव एंड नेक्स्ट करने की मार्क फॉर रिव्यू किया तो भी आपका काउंट बिल्कुल होता है, ठीक है, डोंट वरी, फाइन।
हो गया भाई, फटाफट से, इसका भी वन आ रहा है, बहुत सही। Was announced by the union government in a press conference held by senior ministers recently the new education policy. तो क्या कहते हैं इसमें अगर देखा जाए, the union government in a press conference held, नहीं नहीं नहीं, अच्छा, recently the new education policy was announced by, announced by the union government in a press conference held by the senior minister. सही है, ई पहला, उसके बाद आ जाएगा ए, फिर उसके बाद बी, फिर सी और फिर डी। ई पहला, ए बी सी डी, ये आंसर हो जाएगा। एक बार और चेक कर लो। Recently the new education policy was announced by the union government in a press conference held by senior ministers, ये हो जाएगा E A B C D. That's what the correct answer should be. Okay, I hope so this is very clear. Yes, हाँ, ऐसा बताया गया है कि एग्जाम वाइज, सेक्शन वाइज पंद्रह पंद्रह मिनट सारे सेक्शंस को दिए गए थे, और पंद्रह मिनट अगर आप दस मिनट में कोई खत्म भी कर लो तो भी आप अगले सेक्शन पे जा नहीं सकते। सेक्शनल टाइमिंग दी हुई थी, सेक्शनल टाइमिंग दी थी, वहां लॉक्ड था, आप जा नहीं सकते अगले सेक्शन पे, ठीक है। पंद्रह मिनट का टाइम हर सेक्शन के लिए मिल रहा है आपको। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखें। ओके, तो थर्ड वाला आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Education is not the learning of facts, the mind to think, but the training of, and that should be achieved by this policy. बहुत इजी है, फटाफट से करो भाई, क्या होना चाहिए आंसर, जल्दी बताओ। Education is not the learning of facts, the mind to think, but the training of, and that should be achieved by this policy. क्या कहते हो, फटाफट से बता दो, इजी क्वेश्चन है, जल्दी बताओ। <coughs> ओके, तो यहाँ पे लोग बता रहे हैं थ्री थ्री थ्री, देखते हैं। Education is not the learning of facts but the training of the mind to think and that should be achieved by this policy. अच्छा एक मिनट रुको, कुछ कुछ तो कनेक्ट हो गया, जो चीज नहीं हुई वो वाला देख लेंगे, ठीक है। Education is not the learning of facts but the training of the mind to think and that should be achieved by this policy. सही जा रहा है। तो एजुकेशन इज नॉट, पहला ए हो जाएगा, ए हो जाएगा, is not the learning of facts, A B A B A B B तीन है, but the training of D A B D A B D A B D और कहीं नहीं है, ये है ए बी डी सी, देखो, but the training of the mind, सही है, mind to think and that should be achieved by, सही है, A B D C, this is what the answer is. Second वाला, सेकंड वाला करेक्ट है, क्लियर है, I hope so this is clear. Second वाला करेक्ट है, कोई दिक्कत, कोई doubt? I don't think so there should be any. चलिए बहुत अच्छे। सिक्स फिफ्टींथ क्वेश्चन है ये हमारा, फिफ्टींथ क्वेश्चन है। देखो इधर करेक्ट स्पेलिंग बतानी है, करेक्ट स्पेलिंग, पर्सपेक्टिव। एक मिनट रुक जाओ, बस एक मिनट मेरे को दो। ये टेंथ था, अच्छा मेरा शायद ज्यादा हो गए होंगे, eleventh, twelfth, thirteenth, fourteenth, fifteen, सही है। फिफ्टींथ क्वेश्चन देखो, स्पेलिंग मिस्टेक्स के तीन क्वेश्चन आए थे फर्स्ट शिफ्ट में, ठीक है। क्या कहते हैं यहाँ पे, और सेकंड शिफ्ट में एक भी क्वेश्चन नहीं आया था, इसलिए मैंने इंक्लूड कर लिया कि फर्स्ट शिफ्ट में आया तो हो सकता है आपके आगे वाले शिफ्ट में आ जाए। Okay come on, perspective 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 third. बेटा यहाँ पे पर्सपेक्टिव की स्पेलिंग लिखने से अच्छा नंबर लिखो, कौन सा नंबर आपको लगता है सही है? मेरे इंग्लिश में तेईस अटेम्प्ट, वेरी गुड त्रिशानी, बहुत अच्छे। थर्ड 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 बोल रहे हैं, पर्सपेक्टिव डबल सी नहीं आना चाहिए, पर्सपेक्टिव डबल ई नहीं आना चाहिए, पर्सपेक्टिव सही लग रहा है, पर्सपेक्टिव डबल एस नहीं आएगा, हंड्रेड परसेंट आंसर थर्ड वाला होगा। पंद्रह क्वेश्चन हो गए, पंद्रह के बाद अपना स्कोर शेयर करो। What is your score after fifteen, what is your score after fifteen, come on जल्दी, ये फटाफट बताओ पंद्रह के बाद क्या स्कोर बना आपका। और देखो यार सेशन को लाइक और शेयर कर दो यार, देखो फटाफट से शेयर कर दोगे तो और बच्चे जुड़ेंगे, तब कंपटीशन में और मजा आएगा कि पंद्रह में से हमारे पंद्रह में से पंद्रह आ रहे हैं या हमारे पंद्रह से चौदह, तो हमसे आगे कितने हैं ना, तो वो कंपटीशन का तगड़ा मजा कब आता है, जब कंपटीशन तगड़ी हो। एग्जाम में भी कंपटीशन तगड़ी है, सिक्सटी वन हंड्रेड वैकेंसीज है, तो फटाफट से कर दो शेयर, धड़ल्ले से कर दो शेयर। यस, तो यस वेरी गुड, चौदह पंद्रह में से ओके दस, टेन आउट ऑफ पंद्रह, तीन आउट ऑफ पंद्रह कैसे होगा वे? <laughs> अभी जुड़े होंगे ना आप, लेट जुड़े होंगे तो तीन तीन जितने क्वेश्चन किए उतने में से बताओ, ऐसे मत करो यार। पंद्रह में से जितने आप लोगों ने जितने अटेम्प्ट किए उतने में से अपना स्कोर बताओ, ठीक है, ऐसे मत करो। पंद्रह में से अपना स्कोर पूछा है मतलब जो लोग शुरुआत से जुड़े उनके लिए पूछ रहा हूँ, ठीक है। फाइनली आप लोग भी सेशन खत्म होने के बाद जो लोग लेट जुड़े वो बाद में सेशन का स्टार्टिंग पार्ट भी देख लेना और फिर अपना टोटल स्कोर क्या हुआ वो नीचे कमेंट में बता देना मेरे को सेशन खत्म होने के बाद, ठीक है। अभी के लिए अभी कितना स्कोर हुआ वो बता सकते हो। यस पंद्रह पंद्रह पंद्रह, ओके पंद्रह वाले काफी लोग हैं, वेरी गुड, बहुत अच्छे, अच्छा जा रहे हो। कुछ लोग तेरह बारह पे है, कोई बुराई नहीं है, बारह तेरह चौदह, ओके ओके फाइन। ए ये कौन है, सत्रह को इसने स्कोर कर लिया पंद्रह में से, ये कौन है, दो क्या बोनस मार्क्स ले रहे हो, ग्रेस मार्क्स, चलो ओके चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो, करेक्ट स्पेलिंग पे बेस्ड एक और मैंने यहाँ पे दिया है, इनमें से देखो आपको बताने करेक्ट स्पेलिंग कौन सी है, बताओ फटाफट से। What do you think is the correct spelling, इसमें से करेक्ट स्पेलिंग क्या है? This is the sixteenth question, जल्दी बताओ जल्दी बताओ, come on. Manifestation, ambushed, clarity, stagnant और नन ऑफ these, क्या आंसर होना चाहिए आपको लगता है? फोर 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 कुछ लोग बोल रहे हैं, कुछ लोग थ्री बोल रहे हैं, कुछ लोग फोर बोल रहे हैं, कुछ लोग थ्री बोल रहे हैं, कुछ लोग फोर बोल रहे हैं। मैनिफेस्टेशन में डबल एन नहीं आता, एम्बुश्ड में डबल एस नहीं आता, क्लियरिटी नहीं होती, क्लैरिटी होती है, क्लैरिटी क्लियर वर्ड से बनता जरूर है बट क्लैरिटी की स्पेलिंग ये होती है। तो इधर क्या गलत है, ये ई की गरज नहीं है, ई की जरूरत नहीं है। स्टैग्नेंट सही है, जो अपनी जगह रुका रहे स्टैग्नेंट, तो इसकी स्पेलिंग बिल्कुल परफेक्ट है। फोर्थ जिन्होंने लगाया वो अपना एक मार्क इधर काउंट कर सकते हैं। Okay I hope so this is very clear. ये स्टैग्नेंट। अगला देखो क्या है, सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, तो इधर बताओ इधर क्या होगा, मैनिफेस्टेशन कौन सी स्पेलिंग सही दिख रही है आपको, फटाफट बताओ जल्दी, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड फिर से बताना है आपको।
ओके, इनमें से बताओ क्या होना चाहिए, जल्दी बताओ जल्दी बताओ जल्दी बताओ। Yes perfect, fourth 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 फिर से बोल रहे हैं मैनिफेस्टेशन, आए गायब हो गया तो ये नहीं है, मैनिफेस्टेशन ऐसा नहीं होता, T T A T I O N होता है। मैनिफेस्टेशन में टी गायब हो गया नहीं होना, मैनिफेस्टेशन ये सही है, परफेक्ट है, फोर्थ वाला इधर आंसर मार्क होगा। क्लियर है? I hope so this is clear. Eighteenth question की तरफ चलते हैं। अब ये आपका पैसेज है, ठीक है, पैसेज पे पैसेज कहने को जो है आया था, बट पैसेज इतना आसान था यार, इतना आसान था कि मजा ही आ गया। कितना आसान था वो अभी पता चल जाएगा, थोड़ा सा हम पढ़ेंगे फिर क्वेश्चंस पे चलेंगे डायरेक्टली। करना आपको भी एग्जाम में सही है, थोड़ा सा पढ़ना और फिर हम चलेंगे आगे। क्या लिखा है? Standing in the veranda he turned back and looked into the hall and felt slightly felt slightly uneasy. He would have felt more comfortable if all the boys had given their papers as he had done 20 minutes before time. With his left shoulder resting against the wall, Shankar was lost to the lost to the world. Rajam sitting under the second ventilator between two third uh, two third form boys had become a writing machine. याद है ये वाली स्टोरी मालगुडी डेज की है, जहां तक मुझे आता है। राजम, शंकर और भी कौन कौन कैरेक्टर्स थे उसी पे बेस्ड है। देखो बचपन की सारी यादें ताजा कर रहे हैं, उसी टाइप की स्टोरीज आ रही हैं, ठीक है। तो इसी तरह का अपन ने वो किया है, तो इस पे अपन आएंगे। अपन चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ स्ट्रेट अवे। तो स्ट्रेट अवे क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, what was the duration of the exam? What was the duration of the exam, ये आपको बताना है। ओके, तो I hope so this is very clear. क्या होगा आंसर बताओ। वेरी गुड, आपने पहले दिया, बहुत अच्छे। यहां बताओ फटाफट से, what was the duration of the exam. अपन चलते हैं एक बार पैसेज में देख लेते हैं क्या था ड्यूरेशन ऑफ द एग्जाम। यहां लिखा है क्या? इधर दिख रहा हो तो बताओ, दिख रहा हो तो नहीं तो फिर इधर देखो। स्वामीनाथन, कुछ याद आया? स्वामीनाथन और ये सब वो सब चीजें कहीं दिख रहा है क्या? अबे आंसर नहीं बताओ, पहले बताओ कहीं दिख रहा है, इस पैसेज में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? दिख रहा है तो बताओ कहाँ दिख रहा है, नहीं दिख रहा है तो सेकंड, ये सेकंड स्लाइड है, एस टू है, वो एस वन थी। ओके, अगर आपको एस वन में दिखा तो एस वन में बताओ, एस टू में दिखा तो एस टू में बताओ, यहां भी नहीं दिखा तो बताओ, फिर आगे चले अपन। बोलो फटाफट। मुझे एक तो ये दिख रहा है the Tamil paper was set to go on till five o'clock. Okay, ये लिखा है, और कुछ नहीं है ना, आगे होगा मे बी। हाँ चलो आगे देखते हैं फिर।
हाँ, ऐसा हो सकता है कि चलो ठीक है कोई बात नहीं, इधर देखो, इधर कहीं दिख रहा है क्या, या इधर कहीं दिख रहा है क्या? ये है, यहां देखो, the bell rang in twos और threes, the boys came out of the hall, it was a thorough contrast to the preceding three hours, there was a din of excited chatter. अब बता सकते हो आप लोग क्या है, तो आंसर क्या हो जाएगा भाई, आंसर क्या हो जाएगा जल्दी बताओ। यस, थ्री आवर्स यहाँ लिखा है ना, it was a thorough contrast to the preceding three hours, ऐसा बोल रहे हैं। तो ऐसे केस में तीन घंटे का पेपर है, ये चीज यहां से पता चल रही है। What was the duration of the exam, three hours. ठीक है, कभी कभी स्टार्टिंग में नहीं मिलता तो हो सकता है एंड में हो, हो सकता है क्वेश्चंस उल्टी तरह से जम्बल्ड मतलब रखे गए हो, जिससे कि आप स्टार्टिंग से पढ़ो आपका थोड़ा सा टाइम वेस्ट हो। वैसे एग्जाम में ऐसा नहीं हुआ था, बट मेरे इसमें अभी ऐसा ही है, तो ये एक एक्सपीरियंस हो जाएगा। बाय चांस एग्जाम में ऐसा हुआ तो हम स्टार्टिंग में दिख रहा है, लास्ट में दिख रहा है, तो इसमें एक और चीज हो सकती है, अगर जम्बल्ड वैसे हो तो हो सकता है आप सारे हमें लास्ट लास्ट से मिलते जाए, ऐसा भी पॉसिबल है। तो देखते हैं कैसे, तो हमारा थ्री आवर्स जो है आंसर हो जाएगा। उम्मीद है ये वाला समझ में आ गया सब लोगों को। तो जितने लोगों ने आंसर कर दिया है थ्री आवर्स, वो अपना नंबर रख सकते हैं उसमें। ओके फाइन, नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो ये क्या है, why was he uncomfortable after giving the paper. पढ़ लो एक बार। He was scared thinking about his score, all others were still giving the paper, he had not attempted a question, all of the above या नन ऑफ these. ये आपको बताना है। चले फिर तो देखते हैं why was he uncomfortable after giving the paper. ठीक है, पीछे से ही चलते हैं, शायद ज्यादा आसान रहे। पीछे चलते हैं एक और, देखो यहां भी लिखा है why wasn't the paper set for two and half hour instead of three. तो ढाई घंटे की जगह तीन का क्यों नहीं सेट हुआ, ए सॉरी तीन की जगह ढाई का क्यों नहीं सेट हुआ, तो मतलब पक्का है तीन का ही सेट था, है ना। तो ये लिखा है, he had looked wistfully, he only he could pluck up enough courage to hand in the paper and go out. He would have no more examination for a long time to come. He could do what he pleased, roam about the town, ये ऐसा वैसा, roam about the town in evening and afternoon and morning, throw away the books, command granny to tell endless tales. He had seen a supervisor observing him and had once pretended to, ऐसा लिखा हुआ है। और क्या है, और पीछे देखे, मेरे हिसाब से तो है ना इनकी बेहतर तरीका क्या होगा, क्योंकि स्टोरी बेस्ड है, ठीक है, ये मेरी तरफ से एक सजेशन है आप लोगों को, ऐसे एक एक क्वेश्चन को ढूंढने में शायद टाइम ज्यादा जाए, तो बेहतर मैं कहूंगा स्टोरी बेस्ड पैसेजेस को आपको क्या करना चाहिए, स्टोरी बेस्ड पैसेजेस को जो बचपन में अप्रोच लगाते थे ना वो वाली अप्रोच लगाओ। और बचपन में क्या अप्रोच लगाते थे, बचपन में हम लोग स्टोरी पहले पूरी पढ़ लेते थे, फिर आंसर फटाफट फटाफट हो जाता था। वैसा कर ले क्या, अगर एग्री हो तो लिख दो एग्री, ठीक है, एग्री हो तो लिख दो एग्री, तो अपन एक बार स्टोरी पढ़ लेते हैं, हमें स्टोरी समझ में भी आ जाएगी, फिर हम क्वेश्चन फटाफट फटाफट से मार्क कर देंगे। बोलो एग्री या डिसएग्री, एग्री या डिसएग्री, Agree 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 agree, बिल्कुल। स्टोरी बेस्ड पैसेज में करो यही, एक बार स्टोरी पढ़ लो, पढ़ने में जितना टाइम लगे फिर सारे आंसर फटाफट। अब ढूँढने में बहुत टाइम लग रहा है, उससे अच्छा एक बार पूरी स्टोरी पढ़ ही लेते हैं। चलो आओ देखें, मैं पढ़ रहा हूं, आप लोग विजुअलाइज करो, इमेजिन करो, एग्जाम हॉल एग्जाम हॉल का ही एक स्टोरी है, तो मैं पढ़ रहा हूं, आप लोग विजुअलाइज करो। लिखा है standing in the veranda he turned back and looked into the hall and felt slightly uneasy, felt slightly uneasy, पहली स्लाइड में दिख गया यार, ठीक है। He would have felt more comfortable if all the boys had given their papers as he had done 20 minutes before time. With his left left shoulder resting against the wall, Shankar was lost to the world. Rajam sitting under the second ventilator between two third from boys, okay, had become a writing machine. Mani was still gazing at the rafters, scratching his chin with the with the pen. The P was leaning back in his seat, revising his answers. One supervisor was drowsing in his chair, सो रहा था supervisor. Another was pacing up and down with an abstracted look in his eyes. The scratchy noise of the active nibs, the rustle of paper, nibs चलती है ना पेन, एग्जाम हॉल में सन्नाटा होता है तो वो, the rustle of paper and the clearing of throats came through the brooding, brooding silence of the hall. Swaminathan suddenly wished that he had not come out so soon, but how could he have stayed in the hall longer? The Tamil paper was set to go on till 5 o'clock. He had found himself writing the last line of the last question at 4:30. Out of the 6 question set, he had answered the first question to his satisfaction. The second was doubtful, the third was satisfactory, the fourth he knew was clearly wrong, but then he did not know what the correct answer is. The sixth answer was the best of the lot. It took only a minute to answer it. He had read the question at 2 minutes to 4:30. So चार अट्ठाईस पे उसने किया था, started to answer a minute later, 4:29 पे आंसर किया और finished it at 4:30. He had found it hard to kill time. बहुत मुश्किल हो रहा था टाइम काटना। Why wasn't the paper set for 2 hours and a two and a half, half hours instead of 3? He had looked wistfully at the veranda outside. If only he could pluck up enough courage to hand in the paper and go out, he would have no more examination for a long time to come. He could do what he pleased, roam about the town in the evenings and afternoons and mornings, throw away the books, command Granny to tell endless tales. He had seen a supervisor observing him and had at once pretended to be busy with the answer paper. He thought that while he was about it, he might as well do a little revision. He read a few lines of the first question and was bored. He had to pretend that he was revising. He set his pen to work. He went on improving the little dash under the last line indicating the end till it became an elaborated complicated pattern. <laughs> ऐसा आप भी करते होंगे एग्जाम में। He had looked at the clock again, thinking that it must be nearly 5 now. It was 10 minutes past 4:30. He saw 2 or 3 boys giving up their papers and going out and felt happy. He briskly folded the paper and wrote his name. The bell rang in twos and threes. The boys came out of the hall. It was a thorough contrast to the preceding 3 hours. There was a din of excited chatter. पढ़ ली हमने स्टोरी, अब तो फटाफट से आंसर मार्क कर सकते हैं, कर सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल कर सकते हैं। तो देखते हैं भाई क्या है।
बेटा इतना बड़ा नहीं था मेरे पास, अभी स्टोरी बेस्ड में जो था वो मैंने उठा के रख दिया है, इतना बड़ा भी नहीं था, ठीक है, इतना बड़ा भी नहीं था। और आप फटाफट पढ़ लोगे, उसको स्कैन करने टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। तो आप वहां पे देख लेना, वैसे क्वेश्चंस का आंसर करने में शायद आपको टाइम लग जाए कि क्वेश्चन से पैसेज में ढूंढो। स्टोरी बेस्ड है तो मैं कहता हूँ एक बार में रीडिंग लगा लो, ज्यादा टाइम नहीं। मैं आपको समझा समझा के कर रहा था इसलिए टाइम थोड़ा और ज्यादा लगा, नहीं तो इसको स्कैन करने में मुश्किल से आपको एक या दो मिनट लगेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या है, और लास्ट में ही करना है इसको, स्टार्टिंग में मत करना, अगर आ जाए स्टार्टिंग में तो भी। तो what was the duration of the exam? Three. अब देखो कितने फटाफट से आंसर होते हैं। देखो what was the duration of the exam? Three hours. Why was he uncomfortable after giving the paper? He was scared thinking about his score. All others were still giving the paper. He had not attempted a question. All of the above and none of these. क्या कहते हैं इसमें क्या आंसर होना चाहिए, जल्दी बताओ। बिल्कुल अगर स्टोरी बेस्ड है और आप पढ़ते वक्त विजुअलाइजेशन के साथ पढ़ रहे हो तो डेफिनेटली याद रहेगा यार। क्या है आप लोग ही बताओगे, मेरे से क्यों पूछ रहे हो? आप लोग सारे आंसर्स करो, आप लोग खुद बताओगे कि आपको याद है या नहीं है, बताओ। ओके, यहाँ पे लोग बता रहे हैं, अलग अलग आंसर्स दिए जा रहे हैं। ओके फाइन फाइन, ठीक है भाई। तो अगर देखा जाए यहाँ पे क्या होना चाहिए, what should be the answer, अगर देखा जाए why was he uncomfortable after giving the paper, starting में ही ये था, ठीक है, स्टार्टिंग में ही था। अगर आप ध्यान देते तो बहुत स्टार्टिंग में ही था, ये लिखा था। He would have felt more comfortable if all the boys had given their papers as he had done 20 minutes before time. बस इतना ही लिखा है और कुछ भी नहीं लिखा है। तो आंसर क्या होना चाहिए, आंसर क्या होना चाहिए, आंसर क्या होना चाहिए? He was scared thinking about his score, all others were still giving the paper, he had not attempted a question. ये आंसर हो जाएगा सेकंड वाला, all others were still giving the paper, ये आंसर हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? I hope so this is very clear to everyone, सबको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखो, which of these boys was continuously writing in his sheet. कोई तो भी राइटिंग मशीन बनाता, कौन बनाता है? ये भी फर्स्ट वाले ही लाइन में, तो आप आराम से पढ़ के देख सकते हो कौन राइटिंग मशीन बन गया था, तो वो सही है। अभी मेरे को बस पीछे आगे करना पड़ता है, एग्जाम में आपको वो नहीं करना पड़ेगा। कौन राइटिंग मशीन बन गया था? देखो writing machine Rajam sitting under the second ventilator between two third from boys had become a writing machine. अब आंसर बताओ क्या होना चाहिए? Which of these boys was continuously writing? Shankar, Rajam, Mani, all of the above, none of these. क्या कहते हो, फटाफट बताओ। 82 अटेम्प्ट, बढ़िया है, बहुत अच्छा है दीप्ति, नो वरीज। यस राजम, देखो आंसर आ गया कितने फटाफट से, ठीक है। अगर पढ़ते वक्त ही ध्यान देते तो बहुत आसान था, और स्टोरी और आसान आ रही है। फिर भी मैंने टेंथ क्लास के स्टोरी के हिसाब से ली है, जो वो आ रही है किंग और वो सब जो बताए गए हैं क्या क्या डोंकी और वो ये सब डोंकी वॉशरमैन भाई फिफ्थ क्लास में आते हैं, तो मेरे को ये इस टाइप की स्टोरी मिली नहीं रही थी, ऐसा हमने कभी बनाया ही नहीं है पेपर यार, इतना ईजी मतलब कभी सोचा ही नहीं था। तो आप खुद सोच लो टेंथ क्लास का, ये टेंथ क्लास का आपको याद होगा प्ले होता था, उस प्ले में रहता था ये, ठीक है, उस बुक में रहता था। और ये जो स्टोरीज एग्जाम में आ रही है वो फिफ्थ क्लास के लेवल की आ रही है, तो आप खुद सोच लो छोटी रहेगी वो और इजी टू अंडरस्टैंड रहेगी, और ठीक है ऐसे वर्ड्स याद करने में भी टेंशन नहीं। अभी देखो Why was the sixth answer, answer considered the best? It was the easiest one, it was the shortest among all, it took only 1 minute to answer, all of the above या none of these. बताओ फटाफट से जल्दी, कम ऑन। यस, हाँ इसको लास्ट में ही करना है, स्टार्टिंग में करके तो फंस जाओगे, है ना। इसमें लास्ट में है, मैंने लास्ट में ही तो रखा है, इसलिए मैंने रखा ही उस ऑर्डर में जिस ऑर्डर में करना चाहिए आपको। फटाफट बताओ। ओके, आंसर्स यहाँ पे बता रहे हैं सब लोग कि क्या होना चाहिए। कुछ लोग बोल रहे हैं फोर, फोर वाले वैसे काफी दिख रहा है मेरे को। यस, फोर फोर फोर, बढ़िया। तो अगर देखा जाए यहाँ पे क्या आंसर होगा, अगर देखा जाए यहाँ पे क्या है, तो <clears throat> मैं आपको ले चलता हूँ वहां पे, ठीक है। It was the easiest and it was the shortest among all, it took only 1 minute to answer it. तो अगर देखें तो यहाँ पे था सिक्स्थ वाला, ठीक है, आ, ये है the sixth was the best, ये लिखा है the sixth answer was the best of the lot, it took only a minute to answer it, he had read all the question at two. कहीं नहीं लिखा है इजी था, कहीं नहीं लिखा है कि शॉर्ट था, इधर ये लिखा है क्या, it took only a minute to answer it, ठीक है, it took only a minute to answer it, ये है। इजी है या नहीं ये नहीं पता, he had read the question at ये टाइम दिया हुआ है वगैरह। तो जो लिखा है इंफॉर्मेशन उसी के हिसाब से अपने आप में करो, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन अपने हिसाब से जोड़ना नहीं है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये जो दिया है पैसेज में उसी के हिसाब से चलो, it took only 1 minute to answer it, this is what the correct answer should be. Okay, I hope so this is very clear, fine. Yes, तो आंसर थर्ड वाला होगा, फोर्थ नहीं, ऑल ऑफ the above मत करना, लिखा नहीं है तो अपने मन से नहीं करना है। आगे देखो, what would he do after giving the examination, इसका क्या होगा जल्दी बताओ। What we do, what would he do after giving the exam, could he, could do whatever he liked, roam about the town, listen tales from granny, all of the above, none of these. अब बताओ क्या आंसर होगा। आ, पिच पहला वाला जो है 9 आए थे, पहले वाले जो शिफ्ट में आए थे वो 9 क्वेश्चंस आए थे, इसमें 2 सिनोनिम्स थे शायद और एक एंटोनिम, और दूसरे वाले में 6 आए थे जिसमें शायद 2 सिनोनिम्स एंटोनिम्स वहां भी थे और बाकी 3 क्वेश्चंस थे, ठीक है। ये तो समझ लो अच्छी प्रैक्टिस हो रही है अपनी। ओके फाइन, तो आंसर्स बता रहे हैं यहाँ पे 2 5 1 अलग अलग। अब इसमें तो आपको याद है क्या क्या था, ये तो पक्का था लिसन टेल्स फ्रॉम ग्रैनी, ये भी था रोम अबाउट द टाउन, और ये भी था could do whatever he liked. Answer all of the above होगा। एक बार चेक करवा दूं आपको, तो देखो कहाँ लिखा है, ऐसा लिखा है, कहाँ लिखा है, कहाँ लिखा है, कहाँ, तो ये लिखा है देखो, If only he could pluck up enough, uh, courage to hand in the paper, he could go out and he would have no more examination for a long time to come. He could do what he pleased, roam about the town, uh, in the evening, ये, throw away the books and command granny to tell endless tales. तो तीनों चीजें हैं वहां पे जो मेंशन, तो ऑल ऑफ the above अपना आंसर बिल्कुल हो जाएगा। Okay, all of the above अपना आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो है वैसे ही बहुत आसानी से मिल रहा है, वहां जाके कुछ भी नहीं करना पड़ रहा है, बस वही है कि अगर ऑर्डर में अरेंज होते तो शायद हमें एक एक करके आराम से मिल जाते। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of these is not correct about supervisor. Supervisors का हमने सुना था, पढ़ा था।
One of them was walking in the class, they were busy with handling the papers, one of them was almost asleep, both 2 and 3 या नन ऑफ these. सोच समझ के जवाब देना, सोच समझ के जवाब देना। <clears throat> पूछा क्या है, ध्यान से पढ़ो। Which of these is not correct about the supervisor. Supervisors के बारे में क्या नॉट करेक्ट है ये पूछा है। One of them was walking in the class, ये था। One of them was almost asleep, ये भी था, लेकिन ये नहीं था, ये नहीं था, तो that, that means answer second ही होगा। एक बार दिखा देता हूँ आपको, चाहिए तो यहाँ दिख जाएगा आपको, ठीक है। जो था यहाँ पे एग्जामिनर, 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 नाम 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 नाम, ओके, कहाँ गया एग्जामिनर का, कहाँ गया? यहाँ भी नहीं दिख रहा, यहाँ दिख रहा है क्या? स्लीपिंग ड्राउजी वो वाला मिल जाए तो वहीं पे है, है ना, इधर होना चाहिए मोस्टली। हाँ ये वन सुपरवाइजर वाज ड्राउजिंग मतलब सो रहा था, another was pacing up and down, uh, with an abstracted look in the eyes, तो वो नहीं है, हैंडलिंग द पेपर्स वाली बात नहीं है, डेफिनेटली वही आपका नॉट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, नॉट करेक्ट वही वाला आपका हो जाएगा, ये वाला आंसर होगा, ठीक है, सेकंड वाला। क्लियर है, ध्यान से पढ़ लेना। आगे देखें नेक्स्ट क्या है, what is referred to as a thorough contrast in the given statement. Thorough contrast, it was a thorough contrast to the preceding 3 hours. तो the happy faces of the boys, the noise made by the boys in the hall, the ringing of the bell, all of the above या नन ऑफ these. क्या कहते हो? थॉरो कॉन्ट्रास्ट मतलब बिल्कुल उल्टा था पिछले 3 साल के, अ, पिछले 3 घंटे के कंपैरिजन में। तो आपको क्या लगता है इसमें से कौन सा बिल्कुल उल्टा था, वो आपको बताना है। ओके, तो आंसर यहाँ लोग बताने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ लोग बोल रहे हैं 4, कुछ लोग 3, कुछ लोग 2। Okay fine. It was a thorough contrast to the preceding 3 hours. The happy faces of the boys, the noise made by the boys in the hall, the ringing of the bell. Okay, all of the above. Passage में से चलेंगे, अपने मन से नहीं करेंगे, पैसेज में जो लिखा है उसके हिसाब से चलो। ये लिखा है, कहाँ गया? He had looked at the clock again, thinking that it must be nearly 5 now. It was 10 minutes past, uh, 4:30. He saw 2 or 3 boys giving up their papers and gi-, going out and felt happy.
He briskly folded the paper and wrote his name. The bell rang in twos or threes. The boys came out of the hall. The boys came out of the hall. दो या तीन के ग्रुप में बच्चे बाहर निकल रहे थे, बच्चे बाहर निकल रहे थे। तो it was a thorough contrast to the preceding three hours. तो मतलब ये क्या था, हल्ला जो मच रहा था, होता है ना एग्जाम, लास्ट एग्जामिनेशन अगर आपका है कभी ट्वेल्थ ट्वेल्थ का, तो आपको ही याद होगा कि कैसे अपन ने जो है बाहर निकल के क्या हंगामा किया था, है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इधर कौन सा, happy faces of the boys नहीं, the noise made by the boys in the hall, ये आंसर होना चाहिए सेकंड वाला। ओके, सेकंड वाला सही होगा। I hope so this is very clear. Why did the narrator had to pretend that he was revising? He was bored, the other boys were busy with their papers, he had already completed his paper, the supervisor was observing him, या none of these. क्या कहते हो, क्यों उसको प्रिटेंड करना पड़ा कि वो रिवाइज कर रहा है, ऐसा क्यों दिखावा करना पड़ा कि वो रिवाइज कर रहा है, और किसको दिखावा कर रहा था ये सोच के आंसर करो, आंसर आ जाएगा। ओके, तो आंसर लोग दे रहे हैं। अगर देखें नैरेटर को प्रिटेंड क्यों करना पड़ा कि वो रिवाइज कर रहा है, देखते हैं जरा फटाफट से, ठीक है। नैरेटर को प्रिटेंड क्यों करना पड़ा, प्रिटेंड ये लिखा है, ठीक है। He had seen a supervisor observing him and had once pretended to be busy with the answer paper. Okay, he thought that while he was about it, he might as well do a little revision. अब इसी के हिसाब से आंसर देना है, देखो क्या हो जाएगा आंसर, फटाफट बताओ। Why did the narrator had to pretend that he was revising? He was bored? नहीं। The other boy was were busy with the paper? नहीं। He had already completed his paper? नहीं। The supervisor was observing him और इसी के लिए उसने वो प्रिटेंड किया था। फोर्थ वाला आंसर करेक्ट होगा। Okay, I hope so this is very clear. Next देखो, which of these is the meaning of the phrase kill time. Kill time मतलब पता है ना, कुछ भी फालतू टाइम पास करना है जब जिससे कि टाइम निकल जाए। To pass time, wishing for the time to pass quickly, do useful utilization of time, to keep looking at the clock, या नन ऑफ these. बहुत इजी है, फटाफट से बताओ जल्दी। What should be the answer here? Kill time, yes one हो जाएगा। नहीं, बार बार देखना नहीं, मैं आपको दिखा रहा हूं बार बार, ठीक है, बिल्कुल देखना। अगर आपको आंसर कंफर्म है तो आप जाओ, मैं इसलिए दिखा रहा हूं कि आपको श्योर हो जाए, अच्छा हाँ यहाँ लिखा था, ठीक है, उसकी जरूरत नहीं बार बार। और मेरे को एक्चुअली स्लाइड में ऐसा बार बार जाना पड़ता है। आपके इधर क्या होगा कि इधर क्वेश्चन लिखे होंगे, इधर पैसेज, तो आप स्क्रॉल करके एक सेकंड में देख सकते हो, उसका कोई इशू नहीं अगर देखना ही पड़े। आंसर क्या हो जाएगा, किल टाइम का मतलब है टाइम पास करना, ठीक है, टाइम पास करना, आंसर वन हो जाएगा। वेरी गुड। आगे देखो, which of these words from the passage mean the opposite of silence. Silence का अपोजिट क्या होगा पैसेज में से, जो वर्ड्स है उसमें से, जल्दी बताओ।
ओके, मैं एक मिनट जो है आप लोगों को इधर दिखा देता हूँ पैसेज में कहाँ लिखा था ये, ठीक है। अगर आप देखो यहाँ लिखा है there was a din, there was a din of excited chatter. Silence है मतलब शांति थी और डिन मतलब हंगामा, है ना। तो ऐसे केस में आंसर क्या होगा यहाँ पे, आंसर ये लास्ट क्वेश्चन है हमारा, तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा डिन, डिन हो जाएगा, ठीक है। मैंने केवल पैसेज ऐसा पकड़ लिया थोड़ा सा जो लेंदी था थोड़ा, इसलिए हमें टाइम लगा, लेकिन मैंने आपको बताया ना इतना इजी लेवल का हमने कभी बनाया भी नहीं अपने सिस्टम में, ठीक है। तो इसलिए वैसा कुछ था नहीं, फिर उतना क्रिएट करने में टाइम बहुत जाता, फिर साढ़े सात पे मैं ला नहीं पाता, that's why picked up this. But paper का लेवल जो आरसी का लेवल है इससे भी ईजी और इससे भी छोटा लेवल, मतलब साइज की बात कर रहा हूँ, वो इतना था। यहाँ पे भी आंसर काफी आसानी से हो रहे थे, वहां पे आंसर उससे भी ज्यादा आसानी से हो रहे थे। लोग कह रहे थे एक लाइन पढ़ के आंसर हो रहा था, इस तरह से चल रहा था, ठीक है। I hope so this is very clear. नहीं एक्साइट बेटा, डिन ऑफ एक्साइटेड चैटर लिखा है, डिन ऑफ एक्साइटेड चैटर, जैसे साइलेंस ऑफ समथिंग होगा मतलब शांति रहेगी, तो डिन ऑफ मतलब उस एक्साइटेड चैटर जो वो चिल्ला चौट का जो एक बहुत भयंकर आवाज थी, तो एक्साइटेड साइलेंस का अपोजिट नहीं हो सकता, ठीक है। डिन यहाँ सही है, एक्साइटेड वहां पे ऐसा होता है कि अगर मैं एक्साइटेड हूं that means, अब जैसे मैंने कहा अभी साइलेंस था, अभी मैं कुछ नहीं बोला वो साइलेंस था, थोड़ी देर के लिए मैं कुछ नहीं बोला वो साइलेंस था, तो क्या अभी मैं एक्साइटेड दिख रहा हूँ? बिल्कुल भी नहीं भाई। तो वहां पे उसका अपोजिट डिन होना चाहिए। डिन का मतलब होता है जो बहुत मतलब ऐसा जो साइलेंस का जस्ट अपोजिट जाएगा वो अपने आप में डिन रहेगा। ओके, तो that's what we can say. I hope so this is very clear. बाकी अगर हम बात करें विस्टफुली लिखा है, विस्टफुली मतलब किसी चीज का इंतजार पे इंतजार करना, उस सेंस में हम यूज करते हैं। Okay, I hope so this is very clear. उसके अलावा क्या है, ओके ब्रूडिंग लिखा है। ब्रूडिंग का मतलब होता है किसी चीज के बारे में गहराई में सोचना, तब ब्रूडिंग वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अभी कल जो है, कल 11 बजे, आ, हाँ 11 बजे हमारे सुमित सर लेकर आएंगे आपका Memory based Paper, और फिर सचिन सर लेकर आएंगे एक और Memory based Paper 12 बजे। ओके, तो वो सब्सक्राइब कर लो चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकॉन को प्रेस कर लो so that you don't miss any notification. और आगे क्या, अब आगे की बात करें, अप्रेंटिस का एग्जाम अगर हो जाए उसके बाद क्या, काफी लोग होंगे जो एसबीआई पीओ की प्रिपरेशन करना चाहते हैं कि या क्लर्क की करना चाहते हैं, अलग-अलग एग्जाम सबके माइंड में होते हैं, क्योंकि अप्रेंटिस निकल भी जाए तो अप्रेंटिस कोई ऐसी परमानेंट जॉब नहीं है, आप भी जानते हैं बहुत अच्छे से कि हमें जो है वहां पे बस अब जिंदगी जीनी है वहीं पे, ऐसा नहीं होगा। तो ऐसे में हमें कुछ आगे की भी सोचनी है। तो वो आगे की जो लोग सोचना चाहते हैं, जो लोग थोड़े से फ्यूचरिस्टिक बन के सोचना चाहते हैं, उनके लिए केवल मैं कहूंगा। बाकी लोग जा सकते हैं जो फ्यूचरिस्टिक नहीं है या जो लोग आगे की कुछ नहीं सोचना चाहते, they can go, they can leave. But जो लोग आगे की सोचना चाहते हैं कि अगर हमारा अप्रेंटिस हो भी जाता है तब वहां पे बैठ के भी हम प्रिपरेशन कर सकते हैं, तो भाई आप ही लोगों के हिसाब से समझ लो ये बैच आया है।
Bank exams live coaching for freshers. इसकी सबसे खास बात यह है, ये फ्रेशर्स मतलब जो ग्रेजुएशन में है, थर्ड ईयर फाइनल ईयर वगैरह में है या जॉब करते हैं, उनके लिए बहुत काम की चीज है। एक साल का ये कोर्स रहेगा, एक साल तक ये कोर्स चलेगा। और उससे भी बड़ी चीज क्या है, एक साल तक ये कोर्स चलेगा। इस कोर्स की टाइमिंग कुछ ऐसी है कि ये दस बजे से पहले सुबह एक सेशन, नहीं तो पांच बजे के बाद मतलब शाम को एक सेशन, ऐसे दो सेशन इसमें होंगे दिन में, उससे ज्यादा नहीं, ठीक है। दो सेशन ऐसे होंगे। तो मतलब अगर आप दस से पांच में कॉलेज जाते हो, जॉब करते हो, कुछ भी करते हो, तो आपका यहाँ डिस्टर्बेंस बिल्कुल नहीं हो रहा है। लाइव क्लासेस इसकी एक दस बजे से पहले और एक पांच बजे के बाद होगी। वो अलग बात है कि अगर आप लाइव नहीं देख पा रहे किसी कारण से, तो आप रिकॉर्डेड में भी कभी भी देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। साथ ही साथ इस बैच में आपकी हर एग्जाम की तैयारी हो रही है, आईबीपीएस पीओ की, आईबीपीएस क्लर्क की, एसबीआई पीओ की, एसबीआई क्लर्क की, आरआरबी ऑफिसर लेवल की, आरबीआई आरआरबी जो है ऑफिस असिस्टेंट की, उसके अलावा आरबीआई का भी असिस्टेंट देना चाहते हो उसकी भी हो जाएगी, एलआईसी के भी कोई एग्जाम एडीओ, एओ, एनआईसीएल वगैरह ये सब देना चाहते हो, वो सब की तैयारी हो रही है केवल इस एक बैच से। बैच एक, लेकिन तैयारी तकरीबन दस एग्जाम से ज्यादा की हो रही है। उसके अलावा इसमें जो सब्जेक्ट्स, जो लेवल्स कवर होंगे, लेवल कवर होंगे, तो क्या ये प्री लेवल तक का बैच है? नहीं, प्री नहीं, प्री के साथ साथ मेंस, मेंस के साथ साथ third level descriptive, third level के बाद डिस्क्रिप्टिव के बाद जीडी और फाइनली इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी। इंटरव्यू भी जो कंडक्ट करवाएंगे वो सब कौन रहेंगे, वो सब मैनेजर लेवल पे रिटायर्ड जो व्यक्ति हैं, जो पैनल में पहले बैठ चुके हैं, वो लोग आपको गाइड करेंगे। तो that means एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होने वाला है। साथ ही साथ वो रिकॉर्डेड सेशंस जो होंगे उसकी रिकॉर्डिंग की जाएगी और रिकॉर्डेड सेशन भी आपको दिए जाएगी, so that you can work on that as well. साथ ही साथ इसमें subjects maths, reasoning, English, GA, computer और साथ ही साथ हिंदी छह कवर हो रहा है, कोई एग्जाम में रहेगा ही नहीं। तो इसको कहते हैं असली में 360 डिग्री प्रिपरेशन, राइट। इसको बोलते हैं, अरे यार रुक जाओ, इसको एक्चुअल में बोलते हैं क्या, 360 डिग्री एग्जाम प्रिपरेशन, ठीक है। इंटरैक्टिव और लाइव क्लासेस रहेंगी, 375 से ज्यादा, 375 से ज्यादा live classes, hand picked way में 18,000 से ज्यादा इसमें प्रैक्टिस क्वेश्चन रहेंगे। जैसे आप यूट्यूब पे सेशन देखते हो लेकिन उसके बाद कुछ मिलता नहीं है ना, पीडीएफ केवल। यहाँ आप सेशन देखोगे, सेशन के बाद उसी सेशन में जितना आपने पढ़ा है, जैसा आपने सीखा है, उसके बाद आपको क्या मिल जाएगा, उसके तुरंत बाद उसी पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस होंगे। तो इससे आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छे से होगी। जो सेशन आप ले रहे हो उस चीज की एक रिवीजन हो गई, समझ लो, ठीक है, एक रिवीजन हो गई। उसके बाद लेटेस्ट पैटर्न पे बेस्ड 110 से ज्यादा टेस्ट मिलेंगे। एग्जाम आप जानते हो बैंकिंग का एग्जाम बिल्कुल पैटर्न्स जो है न्यू पैटर्न पे क्वेश्चंस आते हैं, तो ऐसे में लेटेस्ट पैटर्न पे बेस्ड 110 से ज्यादा टेस्ट रहने वाले हैं।
उसके अलावा डिटेल्ड वे में आपको 200 से ज्यादा पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे जो आपके एंड मोमेंट पे, जैसे मान लो कि हमारा तीन दिन बाद एग्जाम है तो आप सारे सेशंस तो वापस नहीं देखते रहेंगे, तो हम क्या करेंगे, पीडीएफ के थ्रू रिवीजन कर लेंगे, ऐसी फैसिलिटी मिल रही है। डाउट्स, भाई डाउट्स आते हैं ऑनलाइन में, सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी कि डाउट सॉल्व नहीं होता, बट यहाँ डाउट भी सॉल्व होगा क्योंकि हमने एक्सपर्ट्स बिठा के रखे हैं जो आपके डाउट डालने के एक घंटे के भीतर भीतर आपकी डाउट सॉल्व करके आपको दे देते हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें, आप अपने पर्सनलाइज्ड क्लास नोट्स बना सकते हैं, सब लिखने की जरूरत नहीं है, इन ऐप फीचर से डायरेक्टली आपका जो है पूरा नोट्स बन के रेडी हो जाएगा। ये सब चीजें आपको केवल एक ही इस बैच में मिल रही है, जिस बैच की प्राइस जो कि काफी लोगों के माइंड में होगी, तो प्राइस जो है वो कितनी है, प्राइस है 4999। लेकिन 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 आप लोग इस कूपन कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मेरी तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट है क्योंकि आप ये सेशन देखने आए थे, तो ये मेरी तरफ से गिफ्ट है। आदित्य ए इस कूपन कोड का इस्तेमाल करेंगे तो उसके बाद आपको 20%, कितना 20% का इस रेट पे एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। आप सोच लो फाइव, मतलब इसका अगर मैं 20% करूं तो तकरीबन हजार रुपए स्ट्रेट आपके ऑफ हो गए। ये बैच केवल 3999 में अभी आपको मिल जाएगा, और क्या चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ इस बैच में सारे एक्सपर्ट फैकल्टीज पढ़ाएंगे, सब क्वालिफाइड फैकल्टीज है, सब अपने आप में जो है एक्सपीरियंस फैकल्टीज है, वो सब के सब रहेंगे, ठीक है। Pushpak sir, Abhinav sir, Sumit sir, मैं, चिराग सर, उसके अलावा अभिषेक सर और अविरल सर, ठीक है। उसके अलावा बात करें डाउट प्लेटफॉर्म कुछ ऐसा दिखता है जो आपको दिखा देना चाहिए, तो यह है डाउट प्लेटफॉर्म जहां पे आपको दिख रहा है डाउट किसी ने डाली, एक घंटे के भीतर भीतर वो सॉल्व होके आ गई, ठीक है। उसके बाद एक घंटे में ही आंसर दिया गया, ये क्वेश्चन ऐसा दिया है, उस पर बेस सब चीज़ें, चाहे आप टेक्स्ट फॉर्म में दो, चाहे आप पीडीएफ मतलब इमेज फॉर्म में दो, सब चीज़ें पॉसिबल हैं, ठीक है। I hope so this is very clear. Okay, exam बहुत ही मस्त हुआ, बढ़िया। तो अभी आप लोगों का स्कोर क्या बना, 28 क्वेश्चन हमने टोटल किए, तो आप अपना स्कोर जो भी है वो शेयर कर सकते हैं और कैसा लगा ये सेशन मेरे को जरूर बताइएगा। That's it from my side, all the best for your examination. जितने लोग अभी एग्जामिनेशन मंडे को या 20 तारीख को है, ठीक है, सभी को ऑल द बेस्ट। बढ़िया से करके आना, टेंशन नहीं लेना, बहुत इजी लेवल का पेपर आ रहा है। ओके, तो बस इसी के साथ आज के सेशन को ये रोकते हैं। थैंक यू, बाय बाय। और कल मैथ्स का Memory based Paper और रीजनिंग का Memory based Paper होगा 11 बजे और 12 बजे, वो भी मिस मत करना। That's it from my side, bye bye, thank you, keep watching and keep learning.